क्या चांद पे जमीन लेना आसान हो चुका है? क्या हम और आप भी चांद पे जमीन ले सकते हैं? क्या चांद का एक एकड़ का दाम सिर्फ 2000 है या उससे भी कम? चांद पे जमीन ले सकते हैं क्या? नमस्कार, मेरा नाम दिव्यांश कुमार यादव है और आप गोरखपुर दस्तक देख रहे हैं। मेरे पीछे बैकग्राउंड में एक चांद दिख रहा होगा। ये वही चांद है जिसे देखकर हम बचपन में कहा करते थे कि चंदा मामा दूर के, पुए पकाए पूर के। और कई ऐसे बॉलीवुड हॉलीवुड स्टार हैं जिन्होंने चांद पे जमीन ली है। सिर्फ हॉलीवुड स्टार ही नहीं दोस्तों, ऐसे कई लोग भी हैं जिन्होंने चांद पे जमीन ली है। इस वीडियो के अंत में हम ये भी बताएंगे कि चांद पे किन्हों किन किन लोगों ने ज़मीन ली है और इसका पूरा प्रोसेस क्या है। हालांकि फिल्मों में भी चांद को अलग-अलग तरीकों से दिखाया गया है। कई गानों में तो ऐसा भी है कि चांद मेरा नाराज़ है और कई गानों में ऐसा कि चांद मैंने देख बोला चांद से देखा है कहीं मेरे यार साहसी। और कई तरह के चांद, चांद धोखेबाज बन जाता है, चांद कई तरह के चांद आपको देखने को मिलेंगे। लोगों की जैसी भावना चांद को वैसे ही देखते हैं। यहाँ तक कि भोजपुरी में भी जाए चंदा ले आवा खबरिया, तो ऐसे तमाम गाने चांद पे हमेशा से बनते रहे हैं। हालांकि जब भी बात चांद की आती है तो सिर्फ चांद को याद नहीं किया जाता, बल्कि चांद पे कई फिल्में भी बन चुकी हैं। लेकिन असल ज़िंदगी में चांद क्या है और इस पे ज़मीन ली जा सकती है, इसका आज हम खंडन करेंगे। यानी आपको बताएंगे कि क्या चांद पर ज़मीन लेना इतना आसान है और क्या ये दावे सही हैं कि चांद पे सुशांत सिंह राजपूत, शाहरुख खान और तमाम स्टार्स ने ज़मीन ली थी कभी या है अभी। तमाम बातें बताएंगे आपको, तब तक के लिए बने रहिए।
सबसे पहले हम तमाम ऐसे सर्टिफिकेट आपको दिखा रहे हैं और ऐसी खबरें दिखा रहे हैं जो कहीं ना कहीं हाईलाइटेड रही हैं, यानी इन लोगों ने चांद पर ज़मीन ली है, यानी कहना ये बिल्कुल सही है कि इन्होंने चांद पे ज़मीन ली है।
ये कैसे होता है पता है? इसके लिए बकायदा एक वेबसाइट बनी है। इस वेबसाइट को हम यहाँ पे अब दर्शा देते हैं और इस वेबसाइट पे जाके आप ज़मीन ले सकते हैं। लेकिन घनचक्कर बनाने के लिए नियम बस इतना है कि हम आपको एक गवाह भी दिखा रहे हैं, मतलब एक नियम भी आपको दिखाने वाले हैं जो आपको चकित कर देगा कि भैया ये तो वास्तव में घनचक्कर बनाया जा रहा है। यानी चांद पे जमीन ले भी सकते हैं लेकिन देख भी नहीं सकते, यानी घनचक्कर बनाया जा रहा है ना दोस्तों। तो ये है वो
पन्ना, जिसकी वजह से आप पूरा इनका गणित समझ लेंगे और घनचक्कर बनने से बचेंगे।
इस वीडियो में आप तो समझ ही गए होंगे कि भैया ससुरा कोई फिरकी ले रहा है, यानी चांद किसी और का, जमीन किसी और की, आउटर संधि किसी और की, और ये लोग, ये वेबसाइट वाले अपना दर्ज करते हैं कि हमने ही चांद पर जमीन ली है, हम ऐसे वेबसाइट बनाएंगे जिससे आपको चांद पे जमीन ली जा सकेगी, ऐसे दावे करते हैं। पर क्या सच है ये आप वीडियो में समझ ही गए होंगे। वीडियो में समझने वाली ये वही बात थी कि किस तरह से आउटर संधि के तहत कोई भी देश निजी संपत्ति का हवाला नहीं दे सकता, यानी चांद हो, आकाश हो, ब्रह्मांड हो या कहीं भी, कोई भी देश ये कह नहीं सकता कि ये हमारी ज़मीन है। हर लोग कहीं ना कहीं एक कागज़ के लिए ऐसी खर्च करा देते हैं, यानी कहीं ना कहीं कोई फिरकी ले रहा है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही चांद पर ज़मीन लेने का मन हो तो हमें बताइएगा, हम ज़मीन तो नहीं दिला सकते पर उसके तरीके ज़रूर बताएंगे। और हाँ, एक बात और, वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि घनचक्कर है भैया, घनचक्कर तो बनाएंगे ही। बहुत बहुत धन्यवाद।